हेलो दोस्तो नमस्कार अगर आप मासाहारी हो तो साइद आपको चिकन के फायदे पता होंगे लेकिन फिर भी अगर आप नहीं जानते हैं तो कोई बात नहीं आज की हमारी इस वीडियो में आपको इसके सभी लाप जानने को मिलेंगे वैसे हमारा किसी भी वेजेटेरियन वेक्ति को नौन वेजेटेरियन बनाने का कोई इरादा नहीं है जब भी कोई नौन वेज खाने की सुरुवात करता है तो जातर लोगों की सुरुवात चिकन या साथ परदार्त भी होता है जिसके सारे आप अपना वजन कम भी कर सकते हैं और बढ़ा भी सकते हो इसके अलावा चिकन के नियमित सेवन से आपका बलट प्रेसर और कोलेस्ट्रोल भी हमेशा नॉर्मल रहते हैं लेकिन सर्थ यह है कि आप चीकन को फ्राय करके खाने के वज़ से चिकन में पाया जाने वाले पोशक ततो के बारे में, चिकन खाने से हमें काफी अच्छÈ-च्छे पोशक ततो की प्राप्ति होती है, जो बढ़ियां सेहत बनाने के लिए जरूरी भी होते है है, इनमे सब से मुख इसके अलावा इसमें एंटी ऑक्सिडेंट भी पाये जाते हैं जो हमारे सरीर के विभीन किरियाओं मतलब काम करने के लिए बहुत जरूरी होते हैं और फ्री रेडिकल से भी लड़ते हैं नोनवेज खाने की सुरुवाद करने के लिए चीकन यानी मुर्गे का ही मीट सबसे सुरचित होता है क्योंकि ये पचाने में और अन या माचाहारी चीजों से थोड़ा असान होता है इसके अलावा चीकन का सही तरीके से इस्तेमाल करने पर कोलेस्टरोल बढ़ने का खत्रा भी नहीं होता है कोई भी वेक्ति चीकन खाकर आसानी से ये जान सकता है कि नोनवेज उन्हें सूट करेगा या नहीं चीकन यानि मुर्गे का मीट में पाये जाने वाले पोसक तत्व ही इसमें सबसे अलग करते हैं खेर चलिए अब जानते हैं चीकन खाने से क्या क्या स्वास्त फायदे होते हैं चीकन के सेवन से होने वाले फायदों में नमबर एक पर है कि चीकन आपकी सेहत बनाने में मदद करती हो हमारी बात को आप समझी गए होंगे जितने भी दूले पतले और खास कर कमजोर लोग है और ध्यान दे आप लोग अगर सपता में दो बार भी चीकन खाएंगे तो आप कुछी दिनों में काफी हेल्दी हो जाएंगे इसी तरह जिनको अच्छी बोडी बनानी हो यानि मसल्स बनानी हो उनके लिए भी बहुत फायदेमद होता है इसमें सभी ऐसे पोसक तत्व मौजूद है जो जल्दी से जल्दी अच्छी मसल्स बनाने में काफी मददगार है मुर्गे का मीट यानि चीकन का नियमिद से इस्तेमाल करने के फायदे इस से बहतर और क्या होंगे अगर आप exercise भी नहीं करते तो भी चीकन खाने से कमजोरी रपू चक्कर होगी और आप सेहतमन रहेंगे नमबर दो पर है चीकन खाने से दिल को कोई नुकसान नहीं होता आम तोर पर हम यहीं पढ़ते आये हैं कि जादतर मासहारी चीजे दिल के लिए खतरनाक होती है इसलिए इनका इस्तमाल ना ही किया जाये तो अच्छा है लेकिन चीकन का इस्तमाल आप बिना किसी टेंसन के धरले के साथ कर सकते हैं इसका कारण भी आपको बता देते हैं दूसरी नौन वेच चीजों में कोलेस् Custom पाया जाता है जो दिल के लिए बढ़ा खतर होता है ऐसा नहीं कि चीकन में कोलेस्टरोल नहीं होता है पर इसमें एक खास तत्वर नियासीन भी पाये जाता है जो कोलेस्ट्रोल को नियंत्रित करने के लिए मस्हूर है यही कारण है कि चिकन के बेनिफिट आपको बिना दिल को नुक्सान पहुँचाए मिलते हैं अगर आप मसल्स बनाने के साथ अपना वजन भी कम करना चाहते हैं तो मूर्गे का मीट खाना शुरू करें इसमें काफी ऐसे तत्व पाय जाते हैं जो आपका वजन कम करने के लिए सहायक है जैसे जिंक और सेलेनियम ऐसे तत्व है जो आपको मेटाबोलिज में रेट को काफी हद तक बढ़ा देते हैं इतना तो आप जानते ही होंगे कि मेटाबोलिज्म बढ़ने से वजन अपने आप कम होना सुरू हो जाता है क्योंकि जो भी आप खाते हैं जितना भी खाते हैं वो समान ये से कम समय में पहुंच जाता है और आतिरिक केलोरीज बचने का सवाल ही पैदा नहीं होता है एक्ष्टा केलोरीज ही हमारे वेट बढ़ाने के लिए जिमतार होती है नंबर चार एनेमिया से बचाए चिकन खाने के फाइदे हमिं कई रोगों से बचाने का काम भी करती है उनी में से एक है एनेमिया जिससे बहुत सारे लोग पिल्डी थे एनेमिया के मरीज को ज्यादा तर आयरन से भरपूर भोजन लेना चाहिए जिससे उसमें खून की कमी को दूर किया जा सके नियमित रूप से चीकन का सेवन करने से आपको ना सिर्फ भरपूर अच्छी मात्रा में आयरन मिलता है बलकि इसमें बिटामिन A, B, C, E और K काफी अच्छी मात्रा में होते हैं जिनके कारण हमारे सरीर में रेट बलड सेल्स की संख्या बढ़ती है चीकन खाते रहने से सरीर में खून की कमी नहीं होती है नमबर पांच हडियों को मजबूत करे जो लोग मासाहारी होते हैं उनकी हडिया काफी मजबूत पाई जाती है आप सब ने भी ऐसा कभी न कभी जरूर महसुस किया होगा चीकन के इस्तमाल से भी आपकी हडिया बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाती है चीकन से आपको बहुत ही अच्छी मातरा में कैलसियम, फोसफोरस मिलते हैं जो आपस में मिलकर हडियों को सोलिड बनाते हैं नमबर छे, रोग परतिरोधक छमता बढ़ाए चीकन के फाइदे आपको बहतर इम्मुनिटी यानि रोग परतिरोधक छमता के रूप में मिलते हैं आजकल के जैसा माहोले उसमें हमें बढ़ियां इम्मुनिटी की सक्त ज़रुरत है पर दूसरन और मिलावट की इस दोर में तरह तरह की बिमारिया फैल रही है ऐसे में बहतर खान पान ही हमारी कुछ मदद कर सकता है चीकन में एंटी ओक्सिडेन के साथ प्रोटीन, जींक, मैगनेसियम, सेलेनियम, राइबोफलेविन और आइरन पाया जाते हैं जो कि हमारी रोग परतिरोधक छमता को काफी हद तक बढ़ा देते हैं इससे हमें बिमारिय से बचने की ताकत मिलती है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए चीकन का इस्तिमाल करना बहुत लागकारी है नमबर साथ दिमाग के लिए अब आप सोच रहे होंगे कि चीकन के हेल्थ बेनिफिच में दिमाग का नाम कैसे आगया तो आपको बता देते हैं कि दिमाग की कुछ किरियाओं में चीकन काफी फाइदेमन साबित होता है जैसे कि अगर आपको बहुत ज़्यादा तनाव है तो चीकन का इस्तेमाल करने से आपको दिमाग की सांती प्राप्ट हो सकती है इसका कारण यह है कि चिकन खाने से आपको जितने भी पोशक तत्व मिलेंगे उनमें पैंथोनिक एसिड और विटामिन B5 ऐसे तत्व है जो दिमाग को सांथ करते हैं दिमाग अगर सांथ रहेगा तो ज़्यादा अच्छा पर्फोमिस कर पाएंगे अगर आप अपने बच्चो को भी चिकन खाने के लिए देते हैं तो यह उनके लिए बहुत ही फाइदेमन साबित हो सकता है इससे उनकी लंबाए बिना किसी रिकावेट के काफी अच्छे से बढ़ना सुरू हो जाएगी चिकन में एमिनो एसिट काफी अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं जो हाइट बढ़ाने में मददतार होते हैं इसके अलावा बिटामिन्स और मिनरल तो है ही नमबर 9 चिकन हार्ट अटेक का खत्रा कम करता है क्या आपने कभी होमोसिस्टीन का नाम सुना है अगर नहीं तो आपको बता दे कि जिस वेक्टी के सरी में होमोसिस्टीन का जितना अधिक लेवल होगा उसे उतना ही जादा हार्ट अटेक आने का खत्रा होगा लेकिन चिकन के नियमी इस्तिमाल से आपको बिटामिन B6 और नियासीन मिलते रहेंगे बिटामिन B6 होमोसिस्टीन का लेवल कम करता है और नियासीन कोलेस्ट्रोल लेवल कम करता है जिससे हार्ट अटेक का खत्रा बहुत ही कम हो जाता है ये कुछ खास और सीरियस चिकन खाने के फायदे हैं जो इस नोनवेज खात परदात को अलग करते हैं नमबर दस योन छमता में ब्रिदी चिकन खाना आपकी योन सक्ति को बढ़ावा करता है इसके लिए इसमें तीन बहुत ही खास तत्वों होते हैं पहला है सेलेनियम, दूसरा है जिंक और तीसरा है विटामिन E आप सब इन तत्वों की कार्य परनाली के बारे में जानते ही होंगे जिंक पूरुसों में टेस्टो ओस्टरोन हार्मोन का लेवल बढ़ाता है जो की पौरूस सक्ति के लिए जिम्मेदार होता है सेलेनियम और विटामिन E का मेल्स ओर्गन्स पर जबदस्ट परभाव होता है जो पूरुसों में योन दुर्बलता को दूर करने के लिए जाने जाते हैं पर फ्रोजन चीकन या फ्राइट चीकन नहीं खाना चाहिए ऐसा करने से इसके बहुत से पौसकतत्व नस्ट हो जाते हैं